नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.UMENDRA KUMAR, consultant paediatrician, Holi के अवसर पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी काफ़ी स्वस्थ और समृद्ध होली मनाएंगे, कलरफुल होली मनाएंगे और अपने को स्वस्थ रखेंगे, समाज को भी स्वस्थ रखेंगे। तो होली के अवसर पर कुछ सावधानियों का जिक्र ज़रूरी है। अ, सबसे पहले होली खेलने जाएं तो आप अपनी त्वचा पर पूरी तरह से तेल और मॉइस्चराइज़र का मसाज करके जाएं, जिससे कि आपकी त्वचा में रंग का असर ज़्यादा नहीं हो। दूसरी सावधानी बच्चों को खासकर ध्यान देना है कि रंग या अबीर का डायरेक्ट आँखों और नाक या कान में एक्सपोजर नहीं हो, इससे बचें। और जब भी बच्चे होली खेलने जाएं तो पूरा शर्ट और पूरा मतलब पूरे बाजू का शर्ट और पैंट पहनकर जाएं, जिससे कि कम से कम डायरेक्ट एक्सपोजर हो रंगों का शरीर पर। तीसरी बात है कि जब थोड़ी धूप निकल जाए तब बच्चे जाएं, ताकि अगर वो पानी से भीगे भी तो उनका कपड़ा सूख जाए और ज़्यादा देर तक उन्हें पानी का असर नहीं हो, क्योंकि ऐसे में ज़्यादा देर भीगे रहने से सर्दी होने की संभावना रहती है। और जिन बच्चों को पहले से दमा या एलर्जी की बीमारी है उन्हें विशेष रूप से सतर्क रहना है। उन्हें आ, मैं तो कहूँगा कि सभी बच्चे हर्बल रंग और हर्बल अबीर का ही प्रयोग करें, जिससे कि खुद को या सामने जिसे वे लगा रहे हैं, जिस पर फेंक रहे हैं, उन पर ज़्यादा उसका कोई नुकसान नहीं हो। और अगली बात यह है कि आप जब भी होली खेलें तो एक दूसरे की सुरक्षा का पूरा ध्यान रखें। बहुत से बच्चे पाक और गोबर का भी प्रयोग करते हैं होली खेलने के लिए, तो ध्यान रखें कि वो किसी भी वाइटल्स ऑर्गन जो कि जैसे आँख है, कान है, नाक है, इन सब में वो आपका मड या ये सब नहीं जाए। और अगर पाक से खेलते हैं तो उसमें ध्यान रखें कि कंकड़ पत्थर नहीं हो, ताकि किसी को चोट नहीं लगे। तो आम, एक बार फिर से होली की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ आप सभी को हैप्पी होली, स्वस्थ होली और इंजॉयफुल होली, कलरफुल होली की शुभकामनाएं मेरी तरफ से। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो में अगर कोई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।